Hello students, welcome back our YouTube channel Study Circle 24। तो डियर स्टूडेंट्स, आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं सितंबर महीने का जो असाइनमेंट है उसका आंसर। तो ये आज का वीडियो कक्षा दसवीं विषय विज्ञान का है, तो ध्यान से देखिएगा, आपको सारे प्रश्नों के उत्तर मिल जाएंगे और बहुत ही जल्द आपको सारे सब्जेक्ट जो असाइनमेंट के हैं वो सारे उसके आंसर आपको वीडियो के रूप में मिल जाएगा, ठीक है। और उसका पीडीएफ भी आपको मिल जाएगा, आप telegram channel को ज्वाइन करके रखिएगा। तो चलिए देखिए पहला प्रश्न आपके पास क्या है। प्रश्न पूछा गया है, आधुनिक आवर्त सारणी में समूह में ऊपर से नीचे जाने पर एवं आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर निम्नलिखित गुणों में किस प्रकार परिवर्तन होता है? आयनन विभव, संयोजकता, परमाणु क्रमांक, आकार और विद्युत ऋणता। तो सबसे पहले उत्तर देंगे आप कि आधुनिक आवर्त सारणी में समूह में ऊपर से नीचे जाने पर, बाएं से दाएं जाने पर तत्वों के गुणों में निम्न परिवर्तन होगा। आयनन विभव के लिए क्या होगा उसको लिखेंगे आप, बहुत ही सटीक आंसर है, उसके लिखेंगे आप कि वर्ग में ऊपर से नीचे आने पर आयनन ऊर्जा का मान कम होता जाता है और इस प्रकार इसका कारण है कि इलेक्ट्रॉनों की संख्या भी बढ़ती है और इससे नाभिक के अंतिम इलेक्ट्रॉन से दूरी बढ़ जाती है, जिसके कारण बाहरी कोश से इलेक्ट्रॉनों को निकालने के लिए कम ऊर्जा की आवश्यकता होती है। आवर्त में बाईं से दाईं ओर जाने पर प्रायः आयनन ऊर्जा का मान बढ़ता जाता है। इसका कारण है कि कक्षों की संख्या में कोई परिवर्तन नहीं होता, लेकिन परमाणु संख्या बढ़ती है, बढ़ती जाती है, जिस कारण नाभिकीय आवेश में वृद्धि होती है और अतः इलेक्ट्रॉनों पर नाभिकीय आकर्षण बढ़ जाने के कारण बाहरी कोश के इलेक्ट्रॉनों को निकालने के लिए अधिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है। ये इसका करेक्ट आंसर हो गया। फिर संयोजकता है, बैलेंसी जिसको बोलते हैं। आवर्त सारणी में ऊपर से नीचे जाने पर समूह की संयोजकता में कोई परिवर्तन नहीं होता, बल्कि आवर्त में बाएं से दाएं जाने पर तत्वों की संयोजकता एक से चार तक बढ़ती है और फिर घटने लगती है, ठीक है। अब इसके बाद परमाणु आकार उसको लिखना है आपको और विद्युत ऋणता, तो इसको भी आपको इस प्रकार से लिख लेना है, ठीक है। वीडियो को पॉज करके आप इसे अच्छे से लिख लीजिए, नोट कर लीजिए। डियर स्टूडेंट्स, बहुत ही जल्द हम आपको सारे असाइनमेंट के आंसर प्रोवाइड करा देंगे, तो आप चैनल के साथ बने रहें और यदि आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही बेल आइकन का बटन भी प्रेस कर दीजिए, जिससे कि आपके असाइनमेंट से रिलेटेड या आपके एग्जाम से रिलेटेड जितने भी इन्फॉर्मेशन हम अपडेट करते हैं उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल सके। क्वेश्चन नंबर टू देखिए, सौर कुकर के उपयोग के लिए अवतल और समतल, अवतल, समतल और उत्तल में से किस प्रकार के दर्पण सबसे अधिक उपयुक्त हैं और क्यों? तो सौर पैनल के कोई दो उपयोग ये भी लिखना है। तो सबसे पहले आप इसका उत्तर लिखेंगे कि सौर कुकर के उपयोग के लिए अवतल, समतल, उत्तल में से अवतल दर्पण सबसे अधिक उपयुक्त है, क्योंकि अवतल दर्पण में प्रकाश किरणें परावर्तन के पश्चात फोकस बिंदु पर केंद्रित हो जाती हैं, जिसके फोकस बिंदु का ताप लगभग 180 से 200 डिग्री बढ़ जाता है और खाना जल्दी पक जाता है। फिर दूसरे का आंसर लिखेंगे, मानव निर्मित उपग्रहों तथा अंतरिक्ष अन्वेषक युक्तियों जैसे मार्स ऑर्बिटरों ने सौर सेलों का उपयोग प्रमुख ऊर्जा स्रोतों के रूप में किया है या किया जाता है। फिर उसके बाद उसका नेक्स्ट का आंसर होगा इसका दूसरा कि रेडियो अथवा बेतार संचार तंत्रों अथवा सुदूर क्षेत्रों के टीवी रिले केंद्रों और सौर पैनल का उपयोग किए जाते हैं इसके लिए, ठीक है। अब अगला प्रश्न देखिए, मेंडलीफ के आवर्त सारणी के कोई चार उपलब्धियां बताना है। तो सबसे पहले आप बता सकते हैं तत्वों में अध्ययन, तत्वों अध्ययन में सहायक, और फिर दूसरा नए तत्वों की खोज में सहायक, और इनको आप सब पूरा लिखेंगे डिटेल। तीसरा है संदिग्ध परमाणु भार में सुधार, और चौथा पॉइंट लिखेंगे आप यहाँ से कि अक्रिय गैसों को स्थान, ठीक है। तो ये चार पॉइंट हो गया कंप्लीट। अब नेक्स्ट देखिए, अब प्रश्न नंबर चौथा है आपके पास, अनुवांशिकी के जनक कौन है? तो अनुवांशिकी के जनक ग्रेगर जॉन मेंडल को कहा जाता है। दूसरा है, मनुष्य में लिंग निर्धारण की प्रक्रिया का केवल रेखा आरेख बनाना है, तो आप यहाँ से इसका डायग्राम बना सकते हैं। अब इसके बाद ये डायग्राम आपका हो गया। फिर इसके बाद आप देखेंगे प्रश्न नंबर पाँचवा का प्रश्न का उत्तर लिखेंगे आप यहाँ से। तो प्रश्न नंबर पाँचवा का आप आंसर यहाँ से लिख सकते हैं। देखिए अ नंबर का यहाँ पास आपके पास आंसर है और ब नंबर का प्रश्न है, मेंडल ने अपने प्रयोग हेतु मटर के पौधे का चुनाव क्यों किया, इसके कोई दो प्रमुख कारण लिखना है। तो यहाँ से आप इसके दो प्रमुख कारण भी लिखेंगे। पहला कारण क्या है इसका कि मटर एक वर्षीय पौधा है, जिन जीवन चक्र छोटा होने के कारण उसकी अनेक पीढ़ियों का अध्ययन सफलता सरलता से किया जा सकता है। और दूसरा कि इनमें पर परागण सरलता से होता है, जिससे सरलता से संकर-, संकरण होता है। और तीसरा, इस प्रकार सामान्यतः मटर में स्वपरागण एवं निषेचन होता है, जिससे पीढ़ी दर पीढ़ी इसके लक्षण शुद्ध बने रहते हैं। तो इस प्रकार के ये आपके आंसर कंप्लीट होते हैं। और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको बाकी वीडियो के भी लिंक प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ठीक है, तो आप उसे भी चेक करते रहेंगे, ठीक है। ओके, जैसे ही पूरे वीडियो अपडेट हो जाते हैं, सारे वीडियो के लिंक एक ही वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, ठीक। तो डियर स्टूडेंट्स, वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। ओके, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you, best of luck.